Now, we are going to construct finite automata to accept strings over summation equals to a,b containing at least one aba and not containing b,b,b. अभी हमें automata design करना है और उसमें वो ऐसी language accept करेगा जिसके हर एक string में एक aba आना चाहिए, कम से कम at least one aba, कम से कम एक aba आना चाहिए, और क्या नहीं आना चाहिए, कोई भी string में b,b,b नहीं आना चाहिए, अभी इस टाइब की question के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे बहले हम दो automata अलाग अलाग design करेंगे, एक automata design करेंगे, जिसमें हम लोग ensure करेंगे, कि at least one aba आये, और दुसरा automata design करेंगे, जिसमें हम लोग ensure करेंगे, कि बी बी भी ना आये, और फिर उसको merge करेंगे, ठीक है, तो finite automata to accept string containing, at least one aba, इसके लिए हम लोग design करते हैं, ठीक है, इसके लिए design, इस language के लिए automata design करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, initial state से शुरूत करेंगे, और तभी final state में जाएंगे, जब हमें ABA मिलेगा, A मिलना चाहिए, उसके बाद जब हमें B मिलेगा, और उसके बाद फिर से जब हमें A मिलेगा, तो हम लोग कहां जा सकते हैं, final state में जा सकते हैं, तभी final state में जाएंगे, जब हमें ABA मिलेगा, अब ही ऐसा हो सकते हैं, कि आपको initially B मिलेगे, तो हम लोग self-prison करेंगे, तो एक A मिलने के बाद में फिर से आपको A मिल सकते हैं, तो यहाँ पे भी self-prison करेंगे, ऐसा क्यों? क्योंकि जब ही आपको एक बार A मिला, आप A state में आगे हैं, Q1 state में, इसके बाद फिर से A मिल जाएंगे, और जैसे B मिलेगा, तो आप next state Q2 में जाओगे, और जैसे A मिलेगा, आप final state में जा सकते हो फिर, तो आपको यह ensure हो जाएगा, कि ABA मिल गया, इसलिए हम लोग Q1 मे आगर A मिला तो self-praction करन सकते हैं, और B मिला तो Q2 में जाएंगे, बट अगर हमें Q2 state में B मिलता है, तो हम लोग क्या गरेंगे, क्योंकि Q2 state में हम लोग कम आएंगे, जब हमें A मिलेगा, B मिलेगा, A मिलेगा, B मिलेगा, Q2 में आएंगे, और यहांपे आपको पिर से B मिल पारावर बराबर इसने b के लिए हम लोग q2 में से प्राइश्टर नहीं कर सकते हैं तो क्या करना है आपको q2 से बिए जाना है q0 स्टेट में कूशेट में क्यूंकि फिर जब q0 सेट में जब a ABA मिलेगा तभी जाके हम लोग आ जाएंगे फाइन स्टेट में जा पाएंगे Q3 में तो हमने देखो Q0 में दोनों इंपूर्ट दिये A दिया B दिया बताया क्या करना है Q1 में B A और B के लिए ट्राइशन लिखे Q2 में B A के लिए और B के लिए ट्राइशन लिखे और आभी Q3 में A और B इंपूर्ट देते हैं हम लोग तो जब आप Q3 में आओगी इसका मतलब यह है कि आपको ABA सब्स्टिंग मिल चुका है अब इसका कुछ भी सिंबॉल मिले ठीक है तो भी वस्टिंग क्या हो जाएगी वालिड हो जाएगी बिकास वी ओंट आप लिस्ट वान अखरंस अब ABA तो विच वी हाव एंशोड ओके देर्फोर क्यूद्री स्टिंग में हम लोग कितने भी A मिले और कितने भी B मिले हम लोग क्या करेंगे अब हम लोग करेंगे मिले हैं तो इस इस दे आउटोमेटा तो अग्सेप स्टेंग अद लिस्ट 1 ABA अभी हम लोग क्रेंगे नॉट कंटेंग बिभी finite automator to accept string not containing BBB not containing BBB BBB नहीं आना चाहिए कोई भी स्ट्रिंग में तो वो स्ट्रिंग वैलिट कई जाएगे तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं पहले ऐसा automator design करते हैं जिसमें BBB आये ठीक है फार एक्जमपल हम लोग initial state से शुरू करते हैं पहले B के लिए next state में जाते हैं दूसरे B के लिए फिर्ट से next state में जाते हैं और तीसरे B के लिए हम लोग यहां पर हमें A मिलता है तो क्या करना है तो यहां पर A मिलता है तो फिर से यहां पर वापस आएंगे A स्टेट में यहां पर हमें फिर से A मिलता तो क्या करना है फिर से यहां पर वापस आना है A के लिए स्टेट A में अइसा क्यों क्योंकि ette impie मिलने के बादने फिर से A मिलेगा और उसके बद b b मिलता है तो ऊल्獌 फारेल इसलिए इस बी में भी अगर यह मिलता है तो ए में आएंगे क्योंकि ए में आने के बाद फिर से आमें जब consecutive 3B मिलेंगे तभी हम लोग D में जाएंगे अंदर्वाइस नहीं जाएंगे तो D में हम लोग तभी जाएंगे जब हमें consecutive 3B मिलते हैं तब और एक बार D में जाने के बाद में कितने भी आपको A मिले और कितने भी आपको B मिले कितने भी A मिले कितने भी B मिले आप B में ही बने रहोगे ठीक है क्योंकि वो ensure करता है कि आपको 3 consecutive B बिल चुके है अभी इसके बाद हमारी step क्या रहेंगे हमें इसको negate करना है क्योंकि हमको क्या चाहिए ऐसा automata चाहिए जो string को accept तभी करेगा जब उसमें B, B, B ना हो तीन consecutive B ना हो तभी वो accept करेगा तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे इस automata को negate करेंगे negate कैसे करेंगे कि यहाँ पर जो final state है इसको non-final state करेंगे और जो non-final states है इसको final state करेंगे ठीक है for example A को आप final state करोगे A को क्या करोगे final state फिर B को क्या करोगे final state और C को क्या करोगे final state और D को क्या करोगे non-final state ठीक है negate करना है आपको final state को non-final state बनाना है और non-final states को क्या बनाना है final states ऐसे बाकि transition as it is लिखोगे आपके transition as it is लिखोगे जैसे transition A का है यह वाला transition A के लिए है फिर यहाँ से यह transition A के लिए है it is दिखते जाणा है A transition B का है यह हम एagen है वसके बाद में A केलिए it जाना है और यहाँ पर B केलिए भी self function है तो हमेnh as it is लिखना है तो now we have two automator यह automator ensure करेगा कि हमें 3 consecutive वी कभी भी ना मिले देखो अभी अगर हमें 3 consecutive वी मिलते हैं तो इसमें हम लोग एक नॉन-finals state पे चले जाएंगे जो डे चेट है जो हमें कहीं है भी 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 लेकी नहीं जाती है आगे में बराबरे और वहां से हम लोग कभी भी फाइनस सब्सक्राइब करना है इसको अभी हमें कंबाइन करना है तो combine करने के लिए हम लोग क्या करते है टेबल बनाते है ठीक है टेबल बनाते है और दोनों की initial state को merge करते है दोनों की initial state को क्या करते है merge करते है fine तो टेबल कैसे बनेगा यहाँ पे हम लोग states ले लेंदे हैं और यहाँ भी input symbol लेंदे हैं अब इसलिए input symbol आपके वास में दो ही है एक a है और दूसरा क्या है भी है दो input symbol ले लो फिर इसका और इसका initial state लेना है और एक single state बनानी है हमें उसके q0 और दूसरा initial state क्या है ए तो यह दोनों हम लोग साथ में ले ले लेते हैं जो हमारी initial state बनेगी final order मेटा की q0 और इसका initial state लेना है और फिर q0 से हमें देखना है कि a के लिए कहाँ पे ट्रांशन हो रहा है q0 से a के लिए कहाँ पे ट्रांशन हो रहा है q1 पे वैसी a से small a के लिए कहाँ पे ट्रांशन हो रहा है a पे बराबर है ऐसे लेते जाना है भी फिर q0 से b के लिए देखो कहाँ कि व僕 ठोने के राद में फिर जो जो स्वेत यहां मैं तर्स ऍятся क्रांट कना तो हमें क्योंब यह क्युब्स का A के लिए transition का आपे हो रहा है Q1 का A के लिए transition हो रहा है Q1 पे और A का transition A के लिए का आपे हो रहा है self transition हो रहा है वैसे Q1 का transition B के लिए का आपे हो रहा है Q2 पे और A का transition B के लिए का आपे हो रहा है B फिर next हम लोग इसके लिए find out कर ले अभी इसके लिए Find out करते ہیں Q0 B लेते हैं अभी देखो Q0 का ट्राइशन A के लिए हो रहा है G1 पे AH perform konnten E के लिए Q1 हो रहा है और B के लिए कहां पी बेए Q0 फे वह सी बी का ट्राइशन देखो बी का ट्राइशन एक हो रहा है A पे Capital A पे और और B के लिए हो रहा है C पे Capital C तो इसके लिए हमने find out कर लिया फिर Q2 अनिहें already हो गया है Q2 B के लिए find out करते है Q2 B Q2 B में Q2 का ट्रांशन देखना आपको Q2 का ट्रांशन A के लिए कहां पे हो रहा है Q3 पे और B के लिए All Q2 का ट्रांशन कहाँ पर हो रहा है Q0 पर और B का अट्राइशन देखो A के लिए कहाँ पर हो रहा है capital A पर और B के लिए कहाँ पर हो रहा है capital C फिर next state हम लोग लेगे Q2B हो गई Q1 A जो आटाइट हमने find out कर लिया Q0 C लेते हैं Q0 C Q0 का अट्राइशन देखो कि वह एक यह कहांपे और बूक्न कर रहा है क्यों पे हैं कि वह एक कर भीक का होज़ा है कि या जिप कहीं दू color function कहीं है इसलिए आपको आज़कें आदि नहीं दिखाना क्यों जूरो यह किई स्टेट को हो भी हटा देंगी देर्स्टेट होने करेकर नहीं इसका कोई रोल हो नहीं है एक देन्स हमने q9c find out कर क्यों कर रहा है क्यूंटतरिए यह का रच अभी क्योंटनेघा तो यह हैं अभी क्यों यह और ओर रहा है और B के लिए जो है capital B पे हो रहा है तो यह transition हो गा है Q3A का फिर हम लोग Q0 C के लिए Q0 C अल्रेड़ी हो गया है देखो फिर Q1 A Q1 A B अल्रेड़ी हो गया है Q3A यहाँ पे हो गया है Q3B बचा और Q0 बचा है तो Q3A और Q0 बचा है अभी हम लोग Q0 के लिए transition find out करते हैं तो इसको मैं यहाँ पे continue करता हूँ Q0 के लिए हम लोग transition find out करते हैं भी और देखते हैं हाँ पे हो रहा है transition तो आपको बता Q0 का transition जो है A का हो रहा है Q1 पे और B के लिए हो रहा है self transition पिर वैसे हम लोग Q3 B के लिए फाइड आट करते हैं Q3B जब आप Q3B के लिए find out करोगे तो Q3 का transition जो है self transition हो रहा है एके लिए जोब अले ज बीक के लिए और B का देखो, B का ट्राइशन A के लिए हो रहा है, capital A पर है, और B के लिए हो रहा है, capital C पर है, तो यह state हो गई हमारी, Q3 A का ट्राइशन हम लोगो ने find out किया है, Q3 C बचा अभी, जो हम लोग find out करेंगी है, तो उसके पहले हम लोग Q1 का find out करते हैं, Q1 का ट्राइशन देखो यह हो गया हमारा, यह भी हो गया, Q3 C का find out करते हैं, Q3 C, Q3 C में देखिए, Q3 का जो है, self-runsion हो रहा है, A के लिए, और B के लिए भी self-runsion हो रहा है, और C का देखना है आपको, C का ट्राइशन, A के लिए capital A भी हो रहा है, और B के लिए कहीं भी भी नहीं हो रहा है, आप very simply Q3 आएगा, ओके, तो हमारा Q3 C बन गया अभी, Q1 का हमने find out कर लिया, Q2 का find out करते हैं, Q2, Q2 का ट्राइशन देखो, कहां पर हो रहा है, A के लिए Q3 पर हो रहा है, और B के लिए कहां पर हो रहा है, Q0 पर, और finally, अभी किसका ट्राइशन find out करेंगे हम लोग, कौन सा बचा अभी, Q2 हो गया, Q3, Q3 का ट्राइशन ए, A के लिए self-prाइशन हो रहा है, B के लिए, इसलिए हम लोग लिए Q3 का, A के लिए भी self-prाइशन, और B के लिए self-prाइशन, तो यह तो ट्राइशन डाइग्राम बन गई है, इसमें आप final state कोन सी लोगे, तो वो states आप final होगे, जि तो जहां जाबे Q3 और A, B से आ रहा है, वो सब final state लेंगे, आप लोगे, तो देखों, आपे Q3, A, R, R, A, Final state बनेगी, फिर Q3, B, R, A, R, A, Final state बनेगी, Q3, C, R, A, R, A, Final state बनेगी, बाकी की कोई भी state जो है, final state नहीं बनेगी, इसके लिए हम लोग टाइशन डाइग्राम भ वो ही final state इसलिए लेना है, कि हमारा उसे दोनों condition है, कि A, B, A आना चाहिए, और B, B, B भी नहीं आना चाहिए, और ये दोनों condition साटिस्पाय करने के लिए हमें, वही state final state लेना है, जिसमें दोनों आटोमेटा की final state present है, ठीक है, जैसे यहाँ पे देखो, Q3 में, ये भी final state है, यहाँ पे दुसरे आटोमेटा की final state present नहीं है, जिसके कारण वह ensure नहीं करेगी, कि हमें, तीन consecutive भी ना मिले, ठीक है, क्योंकि Q3 अगर आप final state लेते हों, तो उस case में Q3 में A और B के लिए set function आएंगे, जिसके कारण हमें, तीन consecutive भी मिल सकते हैं, इसके लिए हम लोग transition diagram भी तो इसके लिए transition diagram भ्रा करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से शुरू कराएंगे Q0 A से, तो Q0 A is your initial state, यह state initial है, इसका ठाज़्यक Q1 A पर हो रहा है, तो इसलिए मैं Q1 A दिखाओ आँगा एंगा आपर, और B के लिए देखो, कहां पे हो रहा है transition Q0 B पर हो रहा है, यह B के लिए है transition, फिर Q1 A से self fraction हो रहा है A के लिए दिखा दे जाई है Q1 A से Q2 B पे हो रहा है इसलिए मैं Q2 B लेता हूँ आपे B के लिए Next Q0 B से Q1 A पे हो रहा है A के लिए और देखो B के लिए का आपे हो रहा है Q0 C इसलिए हम लोगे एक स्टेट ले ले लेते Q0 C जिसका आपे हो रहा है Then Q2 B से देखते हैं Q3 A पे हो रहा है इसलिए हम लोगे आपे Q3 A लेते हैं और A के लिए ट्राइशन दिखाते हैं फिर Q2 B से Q0 C पे हो रहा है राइशन तो Q2 B से B के लिए Q0 C पे हो रहा है राइशन क्यूजरोland से खो क्योब लोगा तो यहाला एक लिए दिखाएंगे हम लोग फिर हिंद से ज्दर और गारें वह और Q3B जो है Q3A से B के लिए Q3B पर आराइशन तो अभी दख़ा में Q3B नहीं लिए है तो आप है जो बिएक लेता हो इसे Q3C पर आराइशन हो इस आपको दिखाना है बाद में q0 का टार्यशन लिखने करेंगा q0 के लिए हो रहा है q1 पे तुम्हें यहां पे q1 ले ले दाओ और दिखा तो एक लिए और बीके लिए self-a हो रहा है कि फिर q1 का टार्यशन self हो रहा है एक लिए और बी जिए q2 पर हो रहा है उसके बाद Q3 C का ड्राइशन दिखाएंगे Q3 A पे हो रहा है A के लिए Q3 A पे हो रहा है A के लिए और B के लिए जो है Q3 पे हो रहा है इसलिए B के लिए दिखाते हैं कि Q3 पे हो रहा है Q2 का ड्राइशन देखो A के लिए Q3 पे हो रहा है और b केले काल पे band हो रहा है q0 के वह रहा है और fine कि घृत्री का धार्प उन्जर्णी जो तो यहां पर देखो जब हम लोग इस डारेशन में जाएंगे तो यहां से अगर हम लोग इधर जाएंगे तो यहां पर आने का कभी भी फाइन स्टेट में नहीं जा पाएंगे बराबर है और q2 से भी हम लोग कभी भी फाइन स्टेट में जा सकते हैं और फिर आप q1 यह में जाएंगे जा सकते हो इसका मतलब यह है कि जो स्टेट हमें फाइन स्टेट की तरब नहीं लेके जाती है वो सब स्टेट को आम लोग डेड्ड स्टेट करते हैं तो यहां पर आपका q0 q1 q2 q3 स्ट क्या है डेड्ड स्टेट है और इसका कोई रोल नहीं है इस आप्टोमेटा में इस तर आप प्रमेटा